इस वीडियो इस पावरड बाए मेटास लाइफ स्टाइल फ्रेंचाइजी शोरूम पैन इंडिया चेक डिस्क्रिप्शन फॉर बिजनेस इंफरमेशन हमें से बहुत सारे लोग अपने बिजनेस का एक्सपेंशन करना चाते हैं क्योंकि उनके बिजनेस में प्राफिटेबिलिटी बहुत हाई होती है मार्जन लेवल बहुत जादा होता है बिजनेस के एक्सपेंशन के लिए हाई प्राफिटेबिलिटी होना ही काफी नहीं है सुपर स्टॉकिस्ट एंड सी एंड इसके अलावा बिजनस का एक्सपेंशन ज्वेंचर और एंजल इंवेस्टर के माधियम से भी किया जा सकता है लेकिन किसी भी सिस्टम से बिजनस को डेवलप करने के लिए आपके पास एक बहतरीन बिजनस प्रोपोजल या बिजनस प्लान होना जरूरी है किसी भी business proposal को design करने के लिए business proposal के 5 important elements होते हैं और business के 5 important elements हैं company का profile, level of investment, level of profitability, break-even point and ROI, return on investment और इसके साथ साथ सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है company की तरफ से provide की जैने वाली support and services और यदि हम इन सभी चीज़ों को बहुत बेतरी इन तरीके से define कर पाएं तो company का बेतर business proposal तयार होता है अगर मैं किसी भी investor के साथ अपनी company का franchise proposal शेर करता हूँ तो सबसे पहला question होगा what is the profile of the company उस company की पूरी explanation की company का नाम क्या है इसकी स्थापना कब होई, company का vision क्या है, company का turnover क्या है company का target क्या है, company का objective क्या है और किस तरह से हम अपने vision को achieve करेंगे level of investment, अगर कोई व्यक्ती उस company के साथ franchisee, dealer, distributor, investor के रूप में काम करता है तो level of investment क्या होगा? मतलब उस राजियमों से काम करने के लिए कितना पैसा company में invest करना होगा and the next thing, operating expense मतलब यदि एक investor किसी भी company में पैसा invest करने के लिए तयार है तो उसका अगला सवाल होता है कि मेरे operating expenses क्या होगे मतलब पर मन्त उस company के उस unit को चाहिए वो franchisee हो, dealer हो या distributor हो उस zone में चलाने के लिए कितने रुपए पर मन्त operating expense के रूप में खर्च करने होगे and the operating expense stands for rent, electricity, staff salary, administration expense, miscellaneous expenses and the next important question is profitability and the profitability stands for उस business को start करने के बाद कितने समय में वो अपना profit generate टरना शुरू कर देगा कितने समय बाद उसके company profit में आ जाएगी जिसके लिए important है इस बात को समझना के company का break even point क्या होगा मतलब कितने महिने का समय उसको अपने operating expenses को cover करने में लगेगा क्योंकि operating expenses को bear करने के बाद ही कोई व्यक्ती high profitability में margin कमा सकता है ROI return on investment एक investor ने आपकी company में जितना भी पैसा invest किया है वो total investment कितने number of month और कितने number of years में recover होती है and the last and most important thing support and services provided by the company यदि हम investor के रूप में किसी व्यक्ती से पैसा अपनी company में invest कराते हैं चाहे वो franchisee हो चाहे वो dealer हो investor हो कौन कौन सी support और services हम company की तरफ से उस zone उस state और उस country में business को survive करने के लिए provide करेंगे like advertisement support, marketing support, administration support इन 5 important modules को इकठा करने के बाद जो proposal तयार होता है उसी के विहाब पर एक investor आपकी company में invest करने के लिए तयार होता है friends आप लोगों की help के लिए Metas Club के business channel पे हमने बहुत सारी informative training video share की है आप यह library देखे जो वीडियो आपको पसंद आता है उससे सीखें, समझें और अपने business में implement करें और यदि आप भी मेरे training program में as a guest आना चाहते हैं तो comment box में अपना comment अवश्य लिखें आपके सुनेरे बहुश्य की कामना करता हूँ, जै हिंद जै भारत